बिल्ली रानी बड़ी सयानी। किसी नगर में एक सफेद बिल्ली रहती थी। वह बहुत चालाक थी। उसका नाम Pussy था। एक दिन Pussy ने सोचा, क्यों ना मैं अच्छी तरह से सज धज कर रानी के पास जाकर रहूं। यह सोचकर वह सबसे पहले कपड़े की दुकान पर गई। उसने दुकानदार से अपने लिए सुंदर से कपड़े मांगे। दुकानदार ने कहा, मेरी दुकान में एक चूहा आ गया है, वह मेरे कपड़े काट देता है। यदि तुम उसे भगा दो तो मैं तुम्हें सुंदर से कपड़े दे दूंगा। Pussy ने उस चूहे को भगा दिया। दुकानदार ने Pussy को सुंदर सुंदर कपड़े दे दिए। कपड़े लेकर Pussy दर्जी के पास गई। Pussy ने उससे कहा, मुझे रानी के पास जाना है, इसलिए तुम मेरे कपड़े सी दो। दर्जी ने सोचा, यदि मैं इसके लिए कपड़े नहीं सीऊंगा तो यह नाराज हो जाएगी। उसने Pussy के कपड़े सी दिए। इसके बाद Pussy ने सुनार से कुछ गहने मांग लिए। मोची से सुंदर सी जूतियां बनवा ली। फिर उसने कपड़े, गहने, जूतियां पहन ली। सज धज कर Pussy बनवाड़ी के पास जाकर बोली, पनवाड़ी भैया, मुझे एक खुशबूदार पान दे दो। पनवाड़ी ने Pussy को एक पान दे दिया। Pussy पान चबाते हुए रानी के महल की ओर चल दी। महल के दरवाजे पर पहुंचकर वह जोर जोर से गाना गाने लगी।
रानी तुम दरवाजा खोलो, मैं आई हूँ मुझसे बोलो। चूहे मेरा भरते पानी, मैं Pussy हूँ बड़ी सयानी।
रानी ने Pussy का गाना सुना, लेकिन उसने दरवाजा नहीं खोला। दरवाजा न खुलने पर Pussy को गुस्सा आ गया। फिर वह जोर जोर से गाना गाने लगी।
मैं गोरी हूँ रानी काली, मैं Pussy हूँ बड़ी सयानी। खाती खीर चबाती पान, सबसे ऊंची मेरी शान।
रानी ने सोचा, यह बिल्ली तो बहुत चालाक है। यदि मैंने दरवाजा नहीं खोला तो यह मेरी बुराई करने लगेगी। ऐसा सोचकर रानी ने दरवाजा खोल दिया। Pussy महल के अंदर चली गई। रानी ने Pussy को देखकर कहा, तुम बहुत सुंदर हो, सयानी हो तथा चालाक भी हो। आज से तुम मेरे साथ रहोगी। इस तरह सयानी Pussy रानी के साथ महल में रहने लगी। शिक्षा। पक्के इरादे वाले ही अपनी मंजिल को प्राप्त कर सकते हैं।